गोंड़ा ग्रामीन अभ्युदै सेवा समिती गोंड़ा द्वारा युवा समवाद भारत 2047 अंतरगत आधारित विशे अम्रितकाल के पंचप्रन कार्यक्रम आयोजितकर युवाउं से समवाद स्थापित किया गया कार्यक्रम का शुभारम बतोर मुख्याति थी राजेंद्र प्रताप सिंग, गुडु सिंग प्रयास, संस्था प्रबंधक देशराज सिंग वधी रेंद्र प्रताप सिंग, धीरु सिंग ने दीख प्रज्वलित करमा सरस्वती जी एवं स्वामी विविकानन जी के चित्र प पुषपार्पित कर किया। ततपश्चात अतितियों को स्मृती चिनुव अंडवस्ट देकर सम्मानत किया गया। इसी प्रकार जिला संस्था के प्रबंधक देशराग सिंग ने उपस्थित युवाउं अंशिका सिंग, महक सिंग, निखिल, योगिश प्रताप, आनन, मानस सिंग एवं आशी शर्मा से समवाद करते हुए गुलामी के किसी भी प्रकार की दास्ता से मुक्त होकर अपने लक् सिंग ने गुलामी की हर सोच से मुक्ती की बात कही। आज ए शुकला ने अमरित काल के पंचप्रण के अंतरगत विरासत का महत्व बताते हुए अपने पैत्रिक द्वारा प्राप संस्कृती को अपने जीवन शैली में जोडने की बात कहते हुए देश की विरासत पर गर् अधर ग्विवेदी ने प्रतेक नाग्रिकों को अपने कर्तवय की प्रती जाग्रूप होकर कार्य करने की बात कही। विने श्री वास्तव ने युवाओं से समवाद स्थापित कर उन्हें अपने लक्ष की प्रती सजक्ता पूर्वक अग्रसर रहने की बात कही। जिला प करिचर्या करते हुए कहा कि युवा अपने कर्तव्यों की प्रती जाग्रूप होकर अपने समाज का उत्थान करने में अपनी भूमिका तै करें। ततपश्चात श्री तिवारी ने उपस्थित लोगों को अमृत काल के पंच प्रंग की शपत दिलाए। कार्यक्रम का संचालन अभीम्य मिश्रा व अध्यक्षता प्रधनाचार्य दयाशंकर सिंध ने किया। कार्यक्रम के समापन में ग्रामीन अभ्युदय सेवा समिती गोंदा के सचिप के योध्य प्रसाद मिश्रा ने उपस्थित लोगों का धन्यवाद यापित किया。 पार्यक्रम में शिक्षकमरेश शर्मा, अभिशीकुपाध्याय, सूरज गोस्वामी, मनीश गोस्वामी, नीलम सिंग, रागिनी सिंग, रोष्णी सिंग, सुर्भी, कृष्णा मौर्या, तनु सिंध सहित शेया मिश्रा, सुनीती मिश्रा, आचल, अंजली, आकाक्षा सिंध सहित सेकनों ये वाव पस्थित रहे. लोगों ने राज लिया, उस समय उन लोगों ने इस रोड का नाम रखा था, उसके बाद जो भी सरकार हैं, मैं किसी को तर पस्थित नहीं लगा रहा हूं, लेकि उन लोगों की हिम्मत रही बड़ी कि इस रोड का नाम बदल करके किसी अपने भाड़ देश के, जो हमारे द बड़े बड़े भाइटी पक्ति प्रिया, आज हमों के बीच में नहीं है, उन्होंने लोग एक दिम बैठे थे थे, उन्होंने कहा कि वोग उनको भूना जाए, जैसे मैंने कहा था, आप दबा दीजे तो वह गौंग खतम हो जाती है, हम लोगों ने पता किया, मैं अब ही मैं ने उसमें 5 लाग रुपाय करके उसमें थोड़ा संदरी करण कराया है, टाइस लगवाया सरमाई का लगवाया है, ताकि हमारे बच्चे उनका नाम जाने, वह हमारे पावार को उमरी का है, वह बरहु लिखे हैं, कुछ हमारे जवर्नगर के हैं, समरी के लिए, इनका नाम एक तब से नहीं जानते थे, मैं चाहूंगा बच्चे अगर जाएं, तो सिरह पड़कर से का नाम लिखा है, नाम लिखने में लेते होगा, आप मोबाइल एक उनका फोटू कीच दीजिए, कम से कम उसमें नाम भी लिखा है, किस ग्राम सरहा के हैं, यह सब लिख हमारे जबनेखने में बेग सुतना संग्राम से नानी थे,